आपको तो पता हुगा कि स्पेस में एक प्लैनेट था प्लूटो नाम का अब मैं था इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसको प्लैनेट के लिस्ट से निकाल दिया गया था अब इसको छोटा प्लैनेट मान गाता है लेकिन इस बात से बहुत सारे कंट्रीज नाराज थें कि दुनिया भर की स्पेस ओर्गनेशन प्लूटो को प्लैनेट अब नहीं मान रही है तो आपको पता है न्यू मेक्सिको में एक लेजिसलेचर पास हुआ जो कि ये कहता है कि उनके लिए प्लूटो अभी भी प्लैनेट है जब वो स्टेट के ऊपर से पार होगा यनि जब प्लूटो न्यू मेक्सिको से दिखेगा आस्मान में जब वो उनके ऊपर से पास होगा तब वो उनके लिए प्लैनेट होगा मतलब legally still planet है न्यू मेक्सिको के लिए और बिल बनाकर पास कर दिया गया सिर्फ प्लुटो प्लैनेट के लिए कितनी अजीब बात है लेकिन ये ट्रू है साल 2022 में एक बहुती अजीब सी घटना होई एक फार्मोनर जिसके अंदर बहुत सारे शीप्स मजूद थी यानि भेड वो सारे भेड आचानक से एक सरकल में घूमने लगे लगभग 400 भेड थे पहले एक दो भेड शुरू किये सरकल में घूमना फिर पांच दस उसमें एड हो गए फिर दस बारा एड हो गए फिर पचास एड हो गए सबसे अजीब बात यह है कि बारा दिनों तक लगतार वो चलते रहें चलते रहें जब तक वो बेहोश ना हो गया अभी एक बहुती भैंकर एक्जामपल है भेंड चाल का अपनी टर्म सुना होगा भेंड चाल यानि भेंड जो होते हैं वो एक दुसरे को कौपी करते हैं अग कि सारे भेंड उसके पीछे जाके गिरने लगेंगे जिसको कि भेंड चाल कहा जाता है तो आज तक इंसानियत ने भेंड चाल का ऐसा एक्जामपल नहीं देखा था लेकिन अब देख लिया फिर बाद में ये पता चला कि इन सब को एक बिमारी हुई थी एक ऐसी बिमारी ज यानि सर्कलिंग डिजीज और यही कारण था कि बारा दिन तक लगतार ये घूमने लगे उस फार्मोनर के पास इस घटना का पूरा कम्प्लीट सिसी टीवी फुटेज भी मौजूद है दस असंभाव बाते जो असल में सच हैं आप भी यकीन नहीं कर पाओगे तो दोस्तों इस वीडियो में बताया गया है वीडियो बहुत जादा इंट्रेस्टिंग है वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्केप करें हुए और वीडियो में काफी कुछ जानकारी आपको म सब्सक्राइब करता है दोस्तों जादा डिल्या करते हैं चलते हैं वीडियो की तरफ वीडियो के एन में एक बात्वीर से तफसिली बातचीत करेंगे को एलिफैंट को खिलाया जाता है यहने उसको खा लेते हैं फिर एलिफैंट के डाइजेस्टिफ सिस्टम से पास कराकर निकाला जाता है एलिफैंट का डाइजेस्टिफ सिस्टम प्रोटीन को ब्रेक कर देता है कॉफी का जिससे की कॉफी और भी तीता हो जाता है और लग कड़वा कॉफी बनता है कड़वाहट तब आती है जब एलिफेंट के पेट में डाइजिस्टिक सिस्टम के अंदर प्रोटीन ब्रेक हो जाता है तो क्या आप ये ब्लैक आइवोरी कॉफी पीना चाहोगे मैं तो बिल्कुल नहीं नेक्स्ट फैक्ट इस धर्ती का साइज के हिसाब से सबसे लार्जस्ट क्रियेचर ब्लू वेल ये तो धर्ती का सबसे लार्जस्ट क्रियेचर है ही लेकिन इसके बारे में एक अमेजिंग फैक्ट आपको मैं बता दूं कि इसका जो हार्ट बीट होता है तब जो साउंड निक और है जाबर हर्ट मैसिव हर्ट उसके पूरे शरीर में बलड को पंप करता है और सरक्यूलेट करता है और इससे जो वाइबरेशन उतपन होती है उसको हाइड्रोफोन कैप्चर कर सकते हैं यानि इनसान का बनाया गया जो अंडर वाटर माइक्रो फोन से उन्हीं को कहते है हा सुचो पानी के अंदर दो किलोमेटर दूर तक पानी में वाइवरेशन फैलता है उसके हार्ट के बीट होने से डाट्स कजब नेक्स्ट फैक्ट अब जब भी मैप्स देखते होगे तो आपने लाटिटूड और लॉंगिटूड के बारे में तो जरूर सुना होगा मैप में होता है ना इतना डिगरी नॉर्थ इतना डिगरी इस्ट इस कॉडिनेट से हम धर्टी के किसी भी एक्जैक्ट लोकेशन के बारे में पता कर सकते हैं इतना डिगरी North इतना डिगरी East या फिर इतना डिगरी South ऐसे होता है तो कहीं न कहीं जीरो डिगरी तो होगा धर्ती पे तो वो जगह ये है एफरीका के बगल में नल आइलेंड करके एक आइलेंड है और यही वो location है जहां पर 0 degrees latitude और 0 degree longitude होता है जहां पर धर्ती का prime meridian और equator intersect करता है यानि यहां पर 0 degree N और 0 degree E होता है और यह जगह अकसर एक reference point के तोर पर यूज होती है mapping software पे और इसलिस का नाम भी नल आइलेंड दे दिया गया है West आफरीका से करीब 600 km दूर यह मौजूद है Next Fact जो लोग एग खाते हैं यानि अंडा खाते हैं उनके लिए जानना बहुत जरूरी है कि अगर आप अंडे को water में डाले और वो तैरने लगा तो आपको वो अंडा नहीं खाना चाहिए और अगर वो अंडा डूब गया तो इसका मतलब वो एक fresh एग है जी हां क्योंकि एग शेल्स जो होते हैं उसमें बहुत सारे छेद मौजूद होते हैं यह सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है जो कि आप कर सकते हो यह पता करने के लिए कि एग फ्रेश है या नहीं Next Fact ठैड रोबर्ट्स यह एक नासा का इंटर्ण था जो कि एक बहुत ही अजीब सा काम किया एक बचकाना हरकत इसने करीब 101 ग्राम चांद का रॉक जो कि नासा के फैसिलिटी में रखा गया था उसको चुरा लिया नासा का लिउनर लैब टेकसस में मौझूद है और वो बहुत ही सिक्योर्ड लोकेशन है चांद का और दूसरे ग्रहों का रॉक वहाँ पर अच्छे कंडिशन में रखा गया है रोबर्ट तो वहाँ पर इंटर्ण था तो वहाँ पर जितने भी सिक्योरिटी गार्ड्स थे उनसे उसका दोस्ती भी था तो उसने प्लैन बनाया कि 101 ग्राम मून रॉक जिसका कीमत 21 मिलियन डॉलर्स यानि करीब 140 करोड रुपय है वो लेके जाएगा और अपने गल्फरेंट को बताएगा कि मैंने तुम्हारे लिए चांद का टुकड़ा ले आया जी हाँ यही उसका इंटेंट था और पकड़े जाने के बाद उसने यह कहा था कि वो मून के उनी पीसेस को बेड़ पे चाहरो तरफ फैला के और लव मेकिंग करेगा यानि लिटरली चांद पर रुमैंस इन फैक्ट इस ड्रेम को पूरा करने के बाद वो उस रॉक को बूसरे मिनरलोजिस्ट को बेचना भी चाहा और कई लोग मिल भी गय थें जो की मू मांगे रकम पर चांद का टुकड़ा लेने के लिए तैयार थे लेकिन उसके पहले ही उसको पकड़ लिया गया सबको पता चल गया कि यही चोरी किया था तो यह एक असल कहानी है जहां पर चांद का टुकड़ा रियल में बॉइफ्रेंड ने गल्फरेंड को दिया डैट्स रीली गजब नेक्स्ट फैक्ट क्या आपको पता है कि घड़ी क्लॉक वाइज ही क्यों गूंती है देखो राइट साइड अगर गूमें तो इसको हम क्लॉक वाइज कहते हैं कोई चीज लेफ्ट साइड गूमें तो इसको हम एंटी क्लॉक वाइज कहते हैं तो राइट साइड गूमने को क्लॉक वाइज इसलिए कहा जाता है क्योंकि क्लॉक इसी साइड गूमता है तो अपने shadow से time बताता है तो पहले के लोग इसी को use करते थे और इसमें जो shadow का movement होता था वो right side में होता था second minute और और के movement को नहीं तो अगर ultra भी घूंता और हम लोग के लिए ultra घड़ी ही normal होता तो उससे क्या फर्क पड़ता है जो इधर हम देखते हैं कि हाँ 3 बज रहा है 3 बज के 10 minute हो रहा है तो यह तो opposite भी हो सकता है ना left side होता 3 बज के 10 minute 15 minute लेकिन इसको right side ही इसलिए बनाया गया क्योंकि sun dial में यही होता है that's amazing next fact जिस तरह इंसानों में baby talk होता है ना इसे बच्चे से क्योट कुट तरह कैसा बात करते हैं यह no oh no तो ऐसे ही dolphins में पाया गया है आपको पता ही होगा कि हमारे दुनिया में dolphins सबसे intelligent creatures में आते हैं तो इनका baby talk का version पाया गया है जो कि यह high pitch करक और slow pace में अपने बच्चे से बात करते हैं अपने original pitch को बदल कर baby talk करते हैं जैसा इनसान करते हैं मतलब जानवरों के दुनिया में dolphins ही एक ऐसा creature है जिसको कि ऐसा करते हुए देखा गया है animal kingdom में जितने भी animals है बाकि सब में चाहे बच्चा हो चाहे अडल्ट हो वो एक style से ब आया गया है जिसमें उनका पैरेंटीज का तरीका अलग होता है इंसान की तरह next fact 17th century में Lazarus Colorado एक murder के लिए Convict हुआ था और court ने उसको death sentence सुनाया यानि उसको फांसी की सजा होने वाली थी लेकिन Lazarus एक शरीर नहीं था वो Conjoined Twin थे यानि जैसे कि अब देख सकते हो उसके body के इस पार्ट से उसका एक भाई भी था जो कि उसी में जुड़ा हुआ था लेकिन death तो मेन वाले Lazarus ने किया था और court में भी ये प्रूव हुआ और death sentence मिला लेकिन जब उसे death sentence finally हो गया तब उसने court को ये कहा कि अगर उसे मा जाएगा लेकिन इसने कोई गलत काम नहीं किया है अपने हाथों से तो ये इसके लिए कोई तरह का नयाय नहीं हुआ और ये बात सुनने के बाद court को भी technically इस बात को accept करना पड़ा और इस बात को consider करना पड़ा कि क्या करना चाहिए क्योंकि उसके साथ एक भाई भी था और मारने पर वो भी मर जाता जो कि public को accept नहीं था क्योंकि उसने कोई गलती नहीं किया था तो ये एक बहुत ही अजीब सी कहानी थी Lazarus Colorado की तो ये थे आज के facts वीडियो को like जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell icon जरूर on कर लेना ऐसी और वीडियो के लिए thank you so much for watching this video दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देख ली होगी और वीडियो देखने के बाद आपको काफी जानकारी मिली होगी तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो में लाता रहता हूँ तो जाने से पहले वीडियो को like कर दीजेगा, channel को subscribe कर दीजेगा, साथ में ल